Hi guys, Diwakar this side from Pepcoding. आज इस वीडियो में हम एक स्टैक इम्प्लीमेंट करने वाले हैं जो इंक्रीमेंट ऑपरेशन सपोर्ट करे। आ, इस डेटा स्ट्रक्चर को इम्प्लीमेंट करने के लिए मुझे एक क्लास मिला हुआ है, इसमें तीन फंक्शंस मुझे कंप्लीट करने हैं, पुश, पॉप और इंक्रीमेंट। और ये काम अचीव करने के लिए मुझे कुछ डेटा मेंबर्स भी मिले हैं, तो यहाँ है वैल्यू, इंक्रीमेंट और इंडेक्स। ठीक है, सो इनकी सारी फंक्शनलिटीज़ को देखते हैं क्या करके। यहाँ पर बेसिकली चार बंदे हैं। पहला है मैक्स साइज, पुश, पॉप और इंक्रीमेंट। तो मैक्स साइज लेट सपोज अगर ये फोर होता, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बेसिकली आपको एक स्टैक बनाना है जो चार बंदों को होल्ड कर सके। ठीक है, तो व्हाट इफ़ चार बंदे फिल हो चुके हैं पहले ही, तो देखते हैं पुश ऑपरेशन क्या करता है। एक बंदे को स्टैक के टॉप पे पुश कर देगा। मैं बोलता हूँ कि पहले वन के लिए ऑपरेशन आया, फिर टू के लिए, थ्री के लिए और फोर के लिए। इस टाइम पे आपका जो मैक्सिमम साइज़ होना था वो रीच हो चुका है। ठीक है, इसके बाद अगर अगेन एक पुश ऑपरेशन आता है फाइव के लिए, तो आप इसे सिंपली इग्नोर कर सकते हो, कोई एरर एरर मैसेज की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप अगले बंदे को पुश मत करो। ठीक है, अगला ऑपरेशन देखते हैं। अगला ऑपरेशन है पॉप। ये भी सिंपल ही है, स्टैक नॉर्मल स्टैक के बिहेवियर को ही इम्प्लीमेंट करना है। पॉप बेसिकली टॉप के एलिमेंट को रिमूव करके रिटर्न भी कर देगा। मतलब अगर आपको यहाँ पे पॉप की रिक्वेस्ट आती तो आप फोर को स्टैक से हटाते और उसे रिटर्न भी करते। अगेन अगर आपको पॉप की रिक्वेस्ट आई तो आप थ्री को यहाँ से रिमूव करोगे और उसे रिटर्न भी कर दोगे। ठीक है, आखिरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शनैलिटी है ये इंक्रीमेंट। ये क्या करता है ये देखते हैं। इसमें दो पैरामीटर्स हैं। बेसिकली पहला बताता है काउंट कि कितने बंदों के लिए काम करना है, और दूसरा बताता है कि कितने वैल्यू के लिए काम करना है, कितने वैल्यू से काम करना है। ठीक है, के का मतलब क्या है, के अगर लेट सपोज टू होता तो इसका मतलब है कि स्टैक के आखिरी के दो बंदे, अभी मान लेते हैं कि थ्री फोर भी यहीं पे है। ठीक है, सो अगर काउंट टू है इसका मतलब स्टैक के बॉटम के दो बंदे, मतलब टू और वन, इन दोनों के लिए काम करना है। काम क्या है, उन्हें वैल्यू से इंक्रीज कर दो। मतलब अगर वैल्यू फाइव होता तो आप इस वन को वन प्लस फाइव मतलब यहाँ सिक्स से रिप्लेस करते, और यहाँ पे जो टू रखा हुआ है उसे टू प्लस फाइव मतलब सेवन, सेवन से रिप्लेस कर देते। ठीक है।
अब इस काउंट की वैल्यू, इस के की वैल्यू जो है वो उस पर कंस्ट्रेन नहीं है। अगर आपका मैक्सिमम साइज़ फोर है तो इस के की वैल्यू हंड्रेड भी हो सकती है। ठीक है, इस इस सिचुएशन पे क्या करना होता, लेट सपोज़ कि आपके स्टैक पे के काउंट जितने बंदे नहीं हैं, के जितने बंदे नहीं हैं, तो के अगर इस बार फाइव दिया होता, ठीक है, के की वैल्यू अगर फाइव होती और आपके स्टैक पे चार बंदे हैं, तो आपको सिंपली इन चारों के लिए ही काम करना है। मतलब पांच बंदों को इंक्रीज़ कर दो लेट सपोज वन से, तो आप क्योंकि पांच बंदे नहीं हैं, चार बंदे को ही एक से इंक्रीज़ करते, ये हो जाता फाइव, ये हो जाता फोर, सेवन इंक्रीज़ होके हो जाता एट और सिक्स इंक्रीज़ होके होता सेवन। ठीक है, तो फंक्शनलिटीज़ इतने ही थे। एक बार इसे रन करते हैं टेस्ट केस के लिए ताकि सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। इस पे जो पहला बंदा है, इनपुट आपको हैंडल नहीं करना, इनपुट पहले से ही हैंडल्ड है। तो जो पहला बंदा है ये बता रहा है आपको स्टैक का साइज़, ये अगर तीन है तो मैं तीन बंदों को होल्ड करने के लिए एक स्टैक बनाता हूँ। पहला ऑपरेशन आया पुश वन, तो यहाँ पर मैंने वन रख दिया। अगला ऑपरेशन पुश टू, यहाँ पर मैंने टू पुश कर दिया। पॉप, ये मुझे टू को रिमूव करके देगा। ठीक है, तो पहला बंदा जो रिमूव हुआ है वो है टू। अगेन पुश टू, दो को मैंने यहाँ पर डाल दिया, थ्री। अब मेरा जो स्टैक का साइज़ है वो मैक्सिमम साइज़ मतलब तीन हो चुका है। अब मुझे नए बंदे को पुश नहीं करना। ठीक है, पुश फोर आया, इसे मैंने सिंपली इग्नोर कर दिया। अब अगला ऑपरेशन है इंक्रीमेंट टू हंड्रेड, मतलब नीचे के दो बंदों को, टेन और हाँ सॉरी टू और वन को मुझे हंड्रेड से इंक्रीज़ करना है, राइट। ये हो जाएगा वन ज़ीरो टू और ये वन हो जाएगा रिप्लेस होके वन ज़ीरो वन। ठीक है, उसके बाद अगेन पांच बंदों को हंड्रेड से इंक्रीज़ करना है। इस बार देखो मेरे पास तीन ही एलिमेंट्स थे और रिक्वेस्ट आई है कि नीचे के पांच बंदों को इंक्रीज़ करो। इस बार सिंपली जितने बंदे हैं उन सभी के लिए वर्क करेंगे। थ्री जो है वो इंक्रीज़ होके हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री। यहाँ पर जो एक सौ दो था, एक सौ दो को मैं हंड्रेड से इंक्रीज़ करूँगा तो ये दो सौ दो हो जाएगा और एक सौ एक को हंड्रेड से इंक्रीज़ करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ एक, राइट। अगेन अगला ऑपरेशन पॉप, ऊपर के टॉप के बंदे को निकाल देगा ये। अगला बंदा निकला वन ज़ीरो थ्री, दूसरा पॉप आया उसने टू ज़ीरो टू से पॉप कर दिया। अगला पॉप आया उसने टू ज़ीरो वन को रिमूव करके रिटर्न किया। इसके बाद देखो अगला पॉप ऑपरेशन आया, इस टाइम पे मेरे स्टैक पे कोई भी नहीं है, तो सिंपली एरर नहीं देना, माइनस वन। ठीक है, जब स्टैक में एलिमेंट्स नहीं थे तो सिंपली माइनस वन मैंने रिटर्न कर दिया और किसी भी एलिमेंट को पॉप नहीं किया, राइट। ये होना चाहिए था इसका आउटपुट। तो मिलते हैं अब इसके सॉल्यूशन पे। तो इसे देखते हैं सॉल्व कैसे करना है। यहाँ पर मैं डेटा मेंबर्स के बारे में दिखाना चाहूँगा। डेटा मेंबर्स मुझे तीन गिवन है, वैल्यू, इंक्रीमेंट और इंडेक्स। ठीक है, तो इन्हें यूज़ करके इसे सॉल्व करने के ट्राई करते हैं। हम एक्चुअल में करने क्या वाले हैं, इस कॉन्सेप्ट को अप्लाई करेंगे। तो देखो, मैं बोलता हूँ कि मेरे स्टैक पे कुछ एलिमेंट्स थे, let suppose one two three four five, right, ये पांच बंदे थे और आपको रिक्वेस्ट आती है कि यार आपको आखिरी के चार बंदे को इंक्रीज़ करना है। लेट सपोज इन चारों को मुझे थ्री से इंक्रीज़ करना है। ठीक है, तो ये काम मैं कैसे करूँगा, क्योंकि सारा कुछ एरे पे होने वाला है, राइट। तो आप इन सभी को आइट्रेट करते हुए इंक्रीज़ कर सकते हो थ्री से, बट ये सॉल्यूशन कुछ सही नहीं है। इसे ओ ऑफ वन पे इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। ठीक है, ओ ऑफ वन पे कैसे कर सकते हैं, ये थ्री जो है ऑपरेशन इंक्रीमेंट की वैल्यू, ये आखिरी के चार बंदों के लिए है। तो मैं एक जनरल आइडिया बनाता हूँ कि इसके कॉरस्पॉन्डिंग, राइट, इसके कॉरस्पॉन्डिंग मैंने अगर थ्री रखा है तो इसका मतलब है कि ये बंदा और इसके नीचे के सभी एलिमेंट्स, ये सभी एलिमेंट्स को थ्री से मुझे इंक्रीमेंट करना है। ठीक है, ये मुझे हेल्प कैसे करेगा? वेल, स्टैक की जो बिहेवियर होती है, स्टैक की जो नॉर्मल बिहेवियर होती है कि एलिमेंट्स टॉप से रिमूव होना शुरू होंगे। ठीक है, टॉप से रिमूव होंगे, यही बिहेवियर मुझे अभी हेल्प करने वाली है। तो देखते हैं, तो क्योंकि इन तीनों पे जो इंक्रीमेंट होना चाहिए वो डेटा इसके ऊपर वाले एलिमेंट्स के पास रखा हुआ है, तो मैं चाहता हूँ कि पहले जब ये एलिमेंट निकले तो अब चाँद, अब बारी आई है उस एलिमेंट की जिसके पास ये डेटा रखा हुआ है कि कितने से इंक्रीज होना चाहिए ये, राइट। तो मैं मैं जब इस एलिमेंट को निकालूँगा, जब ये फोर पॉप होगा तो ये जो इंक्रीमेंट की वैल्यू है मैं इसे शिफ्ट कर दूंगा नीचे वाले पे, ठीक है। हमारा जो बेसिक आइडिया था वो क्या था, इसके कॉरस्पॉन्डिंग अगर थ्री रखा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये बंदा और इसके नीचे के सभी बंदे तीन से इंक्रीज होने वाले हैं, होने चाहिए। ये फैक्ट काम कर जाएगा यहाँ पे। अब अगेन अगेन अगर स्टैक पे पॉप की ऑपरेशन होती है, ये बंदा निकलेगा, राइट, ये बंदा निकलेगा तो ये इंक्रीमेंट की वैल्यू को मैं नीचे वाले पे शिफ्ट कर दूंगा, ठीक है। इस बिहेवियर के साथ एक बार इसे सॉल्व करके देखते हैं। तो तीन लेंथ का डेटा मेंबर बनाते हैं। इसे मैं बोलता हूँ ये है वैल्यू वाला एरे, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक और एरे बनेगा, ये होगा इंक्रीमेंट वाला, ठीक है। तो वैल्यू और इंक्रीमेंट दो मैंने एरे बना लिए हैं, दोनों का साइज थ्री होगा। अब जब पुश करने को आता है मुझे रिक्वेस्ट, तो मैं यहाँ पे पुश करूँगा वन और इसके कॉरस्पॉन्डिंग इंक्रीमेंट को ज़ीरो कर देते हैं, ठीक है। अगले बारी पुश करने को रिक्वेस्ट आया टू को, यहाँ पर मैंने टू को पुश किया और इसके कॉरस्पॉन्डिंग इंक्रीमेंट ज़ीरो रख दिया मैंने। इसका मतलब यही है कि ये बंदा ज़ीरो से इंक्रीमेंट है, ठीक है। अगला बंदा आया पॉप, तो टू को मैंने यहाँ से निकालना है, पहला बंदा टू निकल गया। इसके कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू को आप कुछ ना करो तो भी चलेगा, अभी अभी के लिए इसे रहने देते हैं। अगला ऑपरेशन है फिर से पुश के लिए, यहाँ पर दो रखा मैंने और इसे मैंने वापस से ज़ीरो पे रीसेट किया। अगला बंदा आया पुश थ्री, थ्री और इंक्रीमेंट हो गया ज़ीरो इसका। अगला बंदा फोर आया, क्योंकि साइज़ फुल हो चुका है, थ्री का साइज़ था वो रीच हो चुका है, तो इसे इग्नोर कर दिया मैंने। अगले बारी मुझे आखिरी के दो बंदों को हंड्रेड से इंक्रीज़ करना है, राइट। तो आखिरी की ये जो दो बंदे हैं इन्हें मुझे हंड्रेड से इंक्रीज़ अगर करना है तो इस एलिमेंट के कॉरस्पॉन्डिंग टू के कॉरस्पॉन्डिंग मैं यहाँ पे हंड्रेड रखता हूँ। दो बंदे को इंक्रीज़ करना था, जो सबसे ऊपर वाला बंदा था उसके कॉरस्पॉन्डिंग मैंने इंक्रीमेंट वाली वैल्यू को रख दी।
उसके बाद पाँच बंदों को फिर से मुझे हंड्रेड से इंक्रीज़ करना है। इस बार पाँच बंदे तो नहीं है तो तीन बंदे को ही इंक्रीज़ करेंगे। इसमें जो सबसे ऊपर है वो है तीन, तो तीन के कॉरस्पॉन्डिंग मैंने यहाँ पे हंड्रेड रख दिया, ठीक है। अब पॉप ऑपरेशन आया तो मैं बोलता हूँ कि यार सबसे ऊपर के तीन को निकालना है, लेकिन इसके अल्टरनेटिव, इसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पर हंड्रेड रखा हुआ है, मतलब ये हंड्रेड से इंक्रीज होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं थ्री प्लस हंड्रेड मतलब एक सौ तीन, जब वैल्यू रिटर्न करूँगा तो एक सौ तीन रिटर्न करूँगा, राइट। इसे पॉप करने के बाद ये जो हंड्रेड है ये नीचे के दो बंदों को मिलना चाहिए, ठीक है। तो इस हंड्रेड को मैं यहाँ पे इंक्रीज़ करता हूँ। ये पहले से ही हंड्रेड से इंक्रीज़ था, एक और हंड्रेड से इंक्रीज़ हो गया, तो ये पूरा पूरा होता है दो सौ से इंक्रीज़, ठीक है। अब अगला पॉप ऑपरेशन आया, ये टू निकलेगा, लेकिन इस टू के पास दो सौ का इंक्रीमेंट वैल्यू है, तो ये जो रिटर्न करेगा वैल्यू वो होना चाहिए दो सौ दो, ठीक है। दो सौ दो के बाद इसने खुद को निकाल दिया और ये दो सौ की वैल्यू इसे इंक्रीज़ करनी चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर इस ज़ीरो को मैं रिप्लेस कर दूंगा दो सौ से, ठीक है। ये काम हो गया कंप्लीट अपना। अगले ऑपरेशन आया फिर से पॉप का, यहाँ पर वन रखा हुआ है और उसे 200 से इंक्रीज़ करना है, ये होगा 201 और इसे मैंने रिमूव कर दिया। अब देखो, अब यहाँ पर कोई भी एलिमेंट बचे नहीं थे, राइट, यहाँ पर कोई भी एलिमेंट नहीं है। आखिरी केस को हैंडल करना होगा, वहाँ हमें बेसिकली काम नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद पॉप आया तो सिंपली माइनस वन रिटर्न करके एग्जिट काम हमें रोक देना है, ठीक है। तो एल्गोरिथम तो यही है, इसे इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है यार। तो इंडेक्स बेसिकली मुझे बताएगा कि मेरे स्टैक पे कितने बंदे हैं पहले से, और उनमें से जो टॉप का बंदा है सबसे ऊपर वाला, उसका इंडेक्सिंग कौन सा है। बाय डिफ़ॉल्ट ये माइनस वन है। सॉल्व करते हैं। जब मैं पुश करने जाता हूँ एलिमेंट, तो मैं मानता हूँ कि अभी जो स्टैक है मेरा, इतना बड़ा स्टैक है, तो वन टू थ्री, ये तीन बंदे पहले से ही हैं, ठीक है। और इंडेक्सिंग जो है वो इसे पॉइंट कर रही है, राइट। मैं क्या करूँगा, अगर ये जो इंडेक्स है, इंडेक्स प्लस वन इक्वल हो जाता है मेरे वैल्यू एरे के साइज़ के, एरे पे लेंथ होगा, अगर एरे के लेंथ जितना हो जाता है, इसका मतलब है कि सारे एलिमेंट्स फिल हो चुके हैं, तो इसमें सिंपली रिटर्न कर जाओ।
ठीक है, फिर मैंने रिटर्न कर दिया। अब जब साइज़ पूरा पूरा भरा नहीं होगा तो मुझे एक नए एलिमेंट को पुश करना होगा। तो पहले मैंने इंडेक्स को आगे बढ़ा दिया, इससे क्या होगा, ये इंडेक्स शिफ्ट हो जाएगा ऊपर पे, राइट, यहाँ पे आ जाएगा। अब नया बंदा जो भी ऐड होगा इस नए इंडेक्स पे होगा। यहाँ पर मैं वैल्यू के इस इंडेक्स पे एक्स वैल्यू डालते हैं और इंक्रीमेंट उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो इंक्रीमेंट वैल्यू है तो ज़ीरो करते हैं। ठीक है, पुश वाला काम तो कंप्लीट हो गया। पॉप के लिए देखते हैं। पॉप में हमें बेसिकली करना क्या होता है, यहाँ पे जो भी बंदा है फोर और उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो इंक्रीमेंट वैल्यू है उन दोनों को ऐड करके रिटर्न करना होता है, राइट। और ये इस इन इंक्रीमेंट वैल्यू को नीचे वाले को पास भी करना होता है। तो दोनों काम देखते हैं। सबसे पहले तो अगर इंडेक्स जो है वो माइनस वन पे है, मतलब स्टैक अभी एम्प्टी है, तो यहाँ से मैं सिंपली रिटर्न करने वाला हूँ माइनस वन। ठीक है, अब देख, अब हैंडल करते हैं एलिमेंट के लिए। तो सबसे पहले एक्स वैल्यू ऑफ इंडेक्स और इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट I N C से डिनोट करते हैं उसे, इंडेक्स। ठीक है, तो मुझे वैल्यू मिल गया, उस वो कितने से इंक्रीज्ड है वो भी पता चल गया। इंडेक्स को अब नीचे मूव करते हैं। ठीक है, अब मेरा इंडेक्स अभी अगर मैंने फोर और टेन के लिए काम किया था, फोर और हंड्रेड के लिए, तो अब अगला जो काम है वो थ्री के लिए होने वाला है, राइट। तो थ्री के लिए देखते हैं अभी। यहाँ पर फिर से मुझे चेक करना होगा, कहीं से डिलीट करने के बाद एलिमेंट ख़त्म, पूरे साइज तो ज़ीरो नहीं हो गया। तो जब index is greater than equal to zero होगा, ठीक है, मतलब कोई एलिमेंट था, तभी मुझे कुछ काम करना है। वो काम क्या करना है, इंक्रीमेंट के ये वाले इंडेक्स पे इंक्रीज कर दो आई एन सी, राइट, यही काम था। उसके बाद रिटर्न करना है मुझे एक्स प्लस वो जितने से भी इंक्रीज होगा। ठीक है, सो ये काम तो हो गया कंप्लीट, पॉप का काम भी हो गया। अब आखिरी काम रहता है इंक्रीमेंट करने का। यहाँ पर हमें थोड़ा सा इंडेक्सिंग देखना पड़ेगा।
ठीक है, देखते हैं। लेट सपोज़ कि one two three four five six five इतने बंदे थे मेरे पास। अगर मुझे इंक्रीज में के की वैल्यू वन दी होती है, इसका मतलब है मुझे आखिरी के एक बंदे को सिर्फ इंक्रीज़ करना है, इसका इंडेक्सिंग होगा ज़ीरो। ठीक है, वन के लिए ज़ीरो पे मुझे वर्क करना था। अगर के की वैल्यू टू होती है तो इसका मतलब है मुझे आखिरी के दो बंदे को इंक्रीज़ करना है और जो टॉप का एलिमेंट होगा उसका इंडेक्स होगा वन। आई थिंक इतने से ही आपको इंडेक्सिंग काफ़ी कुछ क्लियर हो गया होगा। अगर के की वैल्यू लेट सपोज के है तो हमें इंक्रीज़ करना है के माइनस वन इंडेक्स को, राइट। ये काम करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और हमें ध्यान रखना होगा कि के माइनस वन ये इंडेक्स मेरे साइज़ के अंदर हो। ठीक है, यहाँ पर इसे लिखते हैं, मैं इंडेक्स बोलता हूँ जहाँ पर हमें इंक्रीमेंट का ऑपरेशन करना है, तो वो होना चाहिए के माइनस वन। बट अगेन अगर इतने मेरे पास एलिमेंट नहीं है तो मैं मिनिमम लूँगा, मिनिमम लूँगा के माइनस वन और इंडेक्स का। ठीक है, अब जाके इंक्रीमेंट में इंडेक्स, इस वाले इंडेक्स के कॉरस्पॉन्डिंग इंक्रीज वाली वैल्यू, वैल्यू को इंक्रीज कर देते हैं। ठीक है, सारा काम हो चुका है अभी। यहाँ पर मुझे लेकिन एक और चीज़ का ध्यान रखना होगा, जैसे इंडेक्स और के माइनस वन मुझे मिनिमम तो मिल गया है। हो सकता है कि ये ऑपरेशन तब आया हो जब मेरे पास ज़ीरो एलिमेंट्स थे, राइट, मतलब इंडेक्स की वैल्यू माइनस वन थी। उस केस को मुझे अलग से हैंडल करना पड़ेगा। अगर इंडेक्स की value greater than equal to zero होती है तभी मुझे यहाँ पर इसे इंक्रीज़ करना है, अदरवाइज इसे सिंपली इग्नोर कर दो। ठीक है, इसे रन करते हैं अभी। ठीक है, सो ये परफेक्टली वर्क कर रहा है, करेक्ट आंसर। ये था इसका कोड पूरा, ये लॉजिक हमने जो काम किया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो पे। Thanks for watching.